आपका जो चैप्टर नंबर है 4.3 एक्सरसाइज 4.3, और सवाल नंबर हम लोग पढ़ने वाले हैं आज कौन सा है, छठवां। देखो कहानी नुमा सवाल है, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, बाकी बहुत ही आसान है। कह रहा कि एक अचर बल लगाने पर एक पिंड द्वारा तय किया गया कार्य पिंड द्वारा तय दूरी के अनुक्रमानुपाती होता है। एक अचर बल लगाने पर, पहला नंबर तो आपको बल, दूरी, चाल के बारे में पता होगा, नहीं पता होगा तो बताना, कमेंट करके आपको बता दिया जाएगा ये सब होता क्या है, कौन से जानवर का नाम है, है ना। आगे देखिए, कह रहा कि इस कथन को दो चरों वाले एक कथन के रूप में व्यक्त कीजिए और, और क्या करना है, अचर बल पांच मात्रक लेकर इसका आलेख खींचिए। क्या करना है, अचर बल पांच मात्रक लेकर इसका आलेख खींचना है, ठीक है। अब आप आगे समझिए क्या करना है, कैसे, एक बार और पढ़ लीजिए यहाँ से। कह रहा कि इस कथन को दो चरों वाले एक कथन के रूप में व्यक्त कीजिए। इस कथन को दो चरों वाले एक कथन के रूप में, मतलब एक समीकरण के रूप में व्यक्त कीजिए, ऐसा कुछ सवाल में होगा। मतलब समझ गए ना, दो चर वाले एक समीकरण के रूप में व्यक्त करना है। और अचर बल यफ जो है उसे नहीं बोलते अचर बल भैया, जो कांस्टेंट है, जब प्रोपोर्शनल करोगे तो कांस्टेंट आएगा, उसका मान दिया है पाँच, इसको लेकर के एक आलेख खींचना है। आ, देखो मतलब समझो, आ, सबसे पहले हम मानेंगे सब कुछ, इधर साइड में हम हल करेंगे ऊपर से, आप लोग नीचे तक देखिए, ध्यान से देखिए, प्यार से। सबसे पहले हम क्या करेंगे, मानेंगे। लिखिए, अब देखिए ध्यान दीजिए, हमने मान लिया कि अचर बल के है, क्या है, के है, यानी कि कांस्टेंट है, ठीक है। अब आगे ध्यान दो, यहाँ पर एक और बात हो रही दूरी की और कार्य की भी बात हो रही ना। ये देखो दूरी के अनुक्रमानुपाती होता है। क्या अनुक्रमानुपाती होता है, जो पिंड द्वारा किया गया कार्य है। तो हम यहाँ पर दोनों को मान लेंगे। लिखो, आ, माना दूरी बराबर, दूरी को मान लो कि यक्स है और कार्य को मान लो क्या है, वाई है। भाई साहब अगर माने रहेंगे तभी तो होगा ना। अब प्रश्नानुसार क्या कहता है, ध्यान दीजिए, कह रहा कि अचर बल लगाने पर एक पिंड द्वारा किया गया जो कार्य है वो दूरी के अनुक्रमानुपाती है, मतलब प्रोपोर्शनल है। तो आप क्या करोगे बच्चा, प्रोपोर्शनल का मतलब जानते हो ना, अनुक्रमानुपाती। लिखो प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार कार्य की दूरी के क्या है, अनुक्रमानुपाती है, तो अनुक्रमानुपाती का चिन्ह इसे बना लो आप ये, ठीक है, इसे प्रोपोर्शनल बोलते हैं। और इसमें होता क्या है पता है आपको, जब प्रोपोर्शनल का चिन्ह हटता है तो यहाँ पे एक नियतांक आ जाता है, नियतांक मतलब कांस्टेंट, यानी आप इसे लिख सकते हो के एक्स। क्या लिख सकते हो बच्चा, के एक्स लिख सकते हो, ठीक है। के क्या है, कांस्टेंट है, जब ये चिन्ह हटाते हैं तो के आ जाता है। और संयोगवश हमें के का जो है वो क्या दिया है, मान दिया है। कहाँ मान दिया आप कहोगे, ये तो आपका हो गया एक प्रकार से, ये आपका इक्वेशन बन गया, लेकिन इतने में ही काम नहीं चलने वाला। नीचे और भी कुछ कह रहा था, पढ़ो।
कह रहा है इस कथन को दो चरों वाले एक समीकरण के रूप में व्यक्त कीजिए, तो मैंने व्यक्त कर दिया, ये एक समीकरण के रूप में आ गया, लेकिन अभी
अपना परिचय बताइए।
इसका अगला स्टेप नहीं हुआ। अगला स्टेप में क्या है, जैसे कह रहा था कि अचर बल पांच मात्रक लेकर के जो है वो इसका आलेख खींचिए, तो ये तो मैंने दो चर वाले के जो है रूप में व्यक्त करना था, मैंने व्यक्त कर दिया, ठीक है, व्यक्त मैंने कर दिया। अब लिखिए, क्या लिखेंगे, जब अनुक्रमानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो कांस्टेंट का मान रख देते हैं। हाँ ये भी आप कर सकते हो इसमें। आ, अब अचर बल पांच मात्रक लेकर नीचे लिखो, अचर बल, अचर बल पांच मात्रक लेने पर, अचर बल जब पांच मात्रक लोगे बच्चा तो ये हो जाएगा पांच एक्स, ठीक है, क्या हो जाएगा पांच एक्स। ये आपका हो गया दो चर वाले समीकरण के रूप में एक समीकरण बन गया, ये आपका क्या हो गया समीकरण। इसे लिख लो, लिखो अतः समीकरण ये आ गया। अब देखिए अगला स्टेप जो कह रहा था उसको कर लेते हैं। समीकरण तो आपका आ गया था y बराबर पाँच एक्स, ठीक है। अगला इसमें स्टेप है, कह रहा है अचर बल को पांच मात्रक लेकर के इसका आलेख खींचिए। तो भैया अचर बल को पांच मात्रक मैंने ले लिया, शून्य बटा फाइव इक्वल एक्स, यानी एक्स का वैल्यू जो है जीरो आ जाएगा। क्या आ जाएगा जीरो। अगर y का मान आप इसमें पाँच रख दो तो सीधा सीधा कितना आ जाएगा, x का मान एक आ जाएगा। हल करना तो आपको इतना आता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं, नहीं आएगा तो बता देना, ठीक है। वो कैसे आ जाएगा ये भी ले लो, y की जगह पाँच रख दो तो ये पाँच एक्स, ये पाँच इधर से आएगा भाग में हो जाएगा बराबर एक्स कट जाएगा वन आएगा, ठीक है। इतना समझ में आया ना। अब हमें क्या करना है, इसका आलेख खींचना है। आलेख पर आप ध्यान देना कैसे करोगे। देखो बच्चा लोग, यहाँ हमें दो मूल जो बिंदु प्राप्त हो रहे हैं, निर्देशांक दो, एक जीरो वन है, जीरो वन है नहीं है, x का एक लेते हैं एक y का, एक जीरो कामा जीरो मिल रहा है, एक वन कामा फाइव मिल रहा है। तो जीरो कामा जीरो तो हम सब जानते हैं मूल बिंदु पर होता है, ये जीरो कामा जीरो है, ठीक है। दूसरा निर्देशांक वन कामा फाइव है, यानी यक्स पर वन, ये यहाँ पे आया, हाँ, वाई पे फाइव, फाइव मतलब एक पॉइंट और आगे बढ़ेगा, यहाँ कहीं होगा। तो यक्स पे वन और वाई पे फाइव का मतलब ये ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, यहाँ आएगा, यहाँ कहीं होगा, समझो ये वन कामा फाइव है, ठीक ना बच्चा। और दूसरा बिंदु इसका शून्य कामा शून्य है। तो ये आप सीधा मिलाओगे, ऐसे ला करके इस पे पटक के ऐसे निकाल दोगे, ये ऊपर ऐसे निकल जाएगा और ये आपका समीकरण बन जाएगा आलेख जो खींचने को कहा था, ठीक है। बात समझ में आई ना? नहीं समझ में आया कमेंट करना, फिर से बताऊंगा, समझ में आ जाएगा अच्छे से। जल्दी से इसको देख लो फटाफट, आगे बढ़ते हैं।
हो गया ना, कितना आसान है। चलिए आगे चलें, अगले इसमें स्टेप पर क्या कहता है, आगे इसमें और भी कुछ कह रहा है कि यदि पिंड द्वारा तय की गई दूरी दो मात्रक है, यहाँ पे मात्रक भी लिख लो, क्या है बच्चा, दो मात्रक है, मीटर है, सेंटीमीटर है, कुछ भी है। और दूसरा ऑप्शन है कि जीरो मात्रक है, बदलना है दूरी को, बार बार मान बदलना है, एक बार जीरो रखना है, एक बार दो रखना है, तो किया गया कार्य भी ज्ञात करना है। चलिए चलो भैया वो भी कर लेते हैं। हमने अभी अभी माना था, आप सबने देखा था कि दूरी को यक्स माना था, कार्य को वाई माना था ना, स्टार्टिंग में देखो जाके वीडियो में, इसको नोट कर लो, मैं मिटा देता हूं तब मैं आगे करूंगा, जल्दी करो, बहुत जल्दी वीडियो को रोक के स्क्रीनशॉट ले लो या फिर लिख लो, तो मैं मिटा के आगे बढ़ता हूँ। हो गया ना बच्चा लोग, चलो ठीक है। अब देखो इसमें का जो पहला सवाल है, दो पार्ट है ना इसमें, दोनों में से पहला देखो तो क्या ज्ञात करना है हमें, कार्य ज्ञात करना है। हमने कार्य को y माना था, दूरी को x माना था, समीकरण हमारा पाँच एक्स है, तो बच्चा इसमें हम आ, दो रखेंगे, किसका मान, दूरी यानी x का मान, तो फाइनल में ये आ जाएगा, कार्य क्या आ जाएगा, दस मात्रक। मात्रक का मतलब ये है इसके साथ कुछ भी लगा सकते हो, मीटर, सेंटीमीटर, किलोमीटर नहीं, हाँ मीटर लगा सकते हो, सेंटीमीटर लगा सकते हो, किलोमीटर भी लगा सकते हो, ठीक है, कुछ भी लगा सकते हो, लेकिन किलोग्राम मत लगाना क्योंकि दूरी है तो किलोग्राम में नहीं होगी ना। दूसरा स्टेप इसमें क्या कह रहा है वो भी कर लो। कह रहा है कि यदि जीरो रख दो तब क्या होगा भैया, इसका मान जीरो रखोगे तो कार्य वो जीरो हो जाएगा। ये आपका फाइनल में हो गया, जो जो कहा था मैंने सब कुछ निकाल दिया। इस तरह से आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। तो प्यारे बच्चों अगर आपने नहीं देखा तो वीडियो को थोड़ा पीछे करके और आप फिर से देखिए, ठीक है। तो जल्दी करिए, इसको लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर आप इसे यूट्यूब पे देखने को पा रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करें और हमारे साथ बने रहें। अगर इसे आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो चैनल को आ, तो नहीं आप बल्कि फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करेंगे। और अगर आपने PVR study app में कोर्स नहीं लिया है तो आप PVR study ऐप आज ही डाउनलोड करिए, जिससे कि आपको पूरा क्लास अच्छे से और अच्छे ढंग से मिल जाए। अब देखिए इसी क्रम में क्वेश्चन नंबर सातवां, ये क्वेश्चन मैं लिखूंगा नहीं, मैं सिर्फ बोलूँगा, ठीक है। तो सातवां नंबर मैं बुक लिया हूँ, एनसीईआरटी बुक अगर आपके पास है, कक्षा नौ की एनसीईआरटी मैथ की बुक, तो पेज नंबर 89, नहीं तो आप एक्सरसाइज खोल लो, पेज नंबर नहीं मिलेगा तो एक्सरसाइज 4.3 क्वेश्चन नंबर 7। कह राहत कोष में सौ रुपये का अंशदान किया। एक रैखिक समीकरण लिखिए जो इन आंकड़ों को संतुष्ट करता है या संतुष्ट करता हो। आप उनका अंशदान एक्स रुपए और वाई रुपए भी मान सकते हैं। चलिए हम मान लेते हैं, जैसे कहा है, ध्यान से आप लोग समझ गए हो। बुक आपके पास नहीं है तो आप वीडियो को थोड़ा पीछे करके सवाल को फिर से सुन लीजिए और लिख लीजिए। आप लिखिए, माना यामिनी द्वारा दिया गया दान यामिनी द्वारा दिया गया दान बराबर यक्स रुपया। नीचे लिखो फातिमा द्वारा दिया गया दान, फातिमा द्वारा दिया दान बराबर वाई रुपया। क्योंकि आपकी किताब में भी कहा है कि मान लो, ये भी कह रहा है कि दोनों ने मिलकर के सौ रुपया का दान किया। कितना का किया बच्चा? सौ रुपये का दान किया। तो हम प्रश्नानुसार लिख सकते हैं एक्स प्लस वाई इक्वल सौ रुपया। ठीक है, कह रहा था कि इस समीकरण, इन आंकड़ों को प्रयोग करके एक रैखिक समीकरण लिखिए। तो मैंने ये समीकरण लिख दिया, आप इन्हें नोट कर सकते हो। ये आपका हो गया समीकरण, इतना तक हो गया। आगे कह रहा है कि जो इन आंकड़ों को संतुष्ट करती हो इस समीकरण का आलेख खींचिए। इन आंकड़ों को संतुष्ट करने वाला आलेख खींचने का मतलब है कि हमें इनको अब हल भी करना है। चलिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे यक्स और वाई के अलग-अलग बिंदु निकालेंगे, निर्देशांक निकालेंगे, फिर उनको हम एक आलेख के रूप में व्यक्त करेंगे। लिखो यदि यक्स बराबर शून्य तो y का अलग अलग मान निकालो, x का मान शून्य रखोगे बच्चा तो y का मान सौ आएगा, यानी एक बिंदु हमें मिल जाएगा जीरो कामा सौ। ठीक है, इसमें y का कोई एक मान रख लो, x का मान सौ आएगा, यानी सौ कामा जीरो। ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि इस तरह का आलेख खींचना हमारे लिए आसान होगा। बाकी आप कुछ भी मान मान सकते हो, यहाँ पे x का मान पाँच रख दो, y का मान एक सौ पाँच आ जाएगा, कुछ भी आ जाएगा, नाइन्टी फाइव आ जाएगा, लेकिन फिर आंकड़ा बनाओगे थोड़ा लंबा चौड़ा हो जाएगा। हाँ, सौ मानोगे थोड़ा सा एक सिस्टम में रहेगा, आप दस दस के पार्ट में उसे आराम से तोड़ के लिख सकते हो। तो चलिए हमारे जो बिंदु थे वो मिल गए हैं सौ कामा जीरो एंड जीरो कामा सौ। अब इनको हमें क्या करना है, इनको हमें सिर्फ और सिर्फ दिखा देना है, किस पे, वही आलेख पे दिखा देना है चतुर्थांश वाले में। चलिए आलेख के लिए आप रेडी हो जाओ बच्चा, चलो फटाफट बना लो, जल्दी करो, देर मत करो। ठीक है, सभी रेडी है ना? तो मैं खींच सकता हूँ आलेख? हाँ कोई बात नहीं, नो प्रॉब्लम। ये लो, मैंने खींच दिया, मैंने खींच दिया। अगर आपने कहा तो ये मैंने आलेख खींच दिया। लेकिन एक बात आपको ध्यान देना, यहाँ पे हंड्रेड है तो हम क्या गिनती एक से सौ तक लिखेंगे, बहुत बड़ी हो जाएगी, फिर आएगा नहीं इसमें। हम इसमें काम करते हैं, इसको छोटा छोटा पार्ट में तोड़ देते हैं, बीस बीस में। देखो बीस, चालीस, अस्सी, बीस पंचे सौ, है ना, कितना आसान। बीस बीस में तोड़ दो, नीचे बीस माइनस चालीस माइनस साठ माइनस अस्सी और ये माइनस सौ। मतलब समझो कहने का क्या है यहाँ पे, इधर साइड में बढ़े माइनस बीस, माइनस चालीस, माइनस साठ, माइनस अस्सी, माइनस सौ। इधर बढ़ो बीस, चालीस, साठ, अस्सी, सौ। अब देखो क्या कहानी है, ध्यान से समझो। हमें कह रहा है कि जीरो कामा हंड्रेड हमें दिखाना है, एक्स पे जीरो वाई पे सौ। तो बच्चा अगर हम यक्स पे जीरो चलें, भाई जीरो कहीं भी जाओगे तो इसी पे रहेगा, किसी तरफ नहीं बढ़ेगा। वाई पे हंड्रेड बोल रहा है, यानी वाई पे हंड्रेड मतलब ये, यानी हमारा जो बिंदु है वो यही है जहां मैंने काला कर दिया, यही वो बिंदु क्या है बच्चा, ये जीरो कामा हंड्रेड है। आगे देखो कह रहा है एकवा वाले में सौ कामा जीरो, एक्स का मान हंड्रेड वाई का मान जीरो, तो यक्स पे हम हंड्रेड चलेंगे बच्चा, ये है हंड्रेड, वाई का मान जीरो का मतलब उसी लाइन पे रहेगा, एक भी पॉइंट बढ़ेगा नहीं। तो ये हमारा ये बिंदु हो गया, क्या कहते हैं इसे, सौ कामा जीरो, और ये हो गया जीरो कामा हंड्रेड। आलेख खींचना था, यहाँ से होता हुआ एक ऐसे खींच दो रेखा, बस हो गया ये। ये क्या है, ये आलेख है किसका, x plus y equal hundred. देखो ये एक चर वाला रैखिक समीकरण है ना, इसलिए इसका जो ग्राफ बनता है हमेशा एकदम सीधा बनता है, टेढ़ा मेढ़ा नहीं बनता है। लिख लो, इस तरह से आपका ये सवाल पूरा हो चुका है। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो निसंकोच आप उसे हमें बता सकते हो, कमेंट करके हम आपको उसे क्लियर कर देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, जल्दी करिए, बहुत फास्ट करिए, बिल्कुल देर मत करिए। आप लोग वीडियो को थोड़ा आगे पीछे कर लो बच्चा। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला चलिए बच्चा लोग, क्वेश्चन नंबर आपका आठवां है। क्वेश्चन नंबर आठवां क्या कहता है, बहुत ही आसान है, बहुत ही मज़ेदार है। कह रहा है कि अमेरिका और कनाडा जैसे देशों में तापमान को यानी कि टेम्परेचर को फ़ारेनहाइट में नापा जाता है, जबकि भारत में इसे डिग्री सेल्सियस में नापा जाता है। आपने गर्मी में सुना होगा अधिकांश की गर्मी जो है वो छप्पड़ फार पड़ रही है, पारा जो है पैंतालीस पार चला गया, अड़तालीस पार चला गया। ठंडियों में आपने देखा होगा कि पारा लुढ़क गया, पारा लुढ़क गया, भैया ठंडी बहुत तेज़ बढ़ गई, पारा जो है पाँच डिग्री पहुंच गया, सात डिग्री पहुंच गया। ये क्या है, मतलब पारा का मतलब क्या है, वही टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस में हमारे यहाँ नापते हैं ना, वही चीज़। तो देखो यहाँ पे आगे क्या कह रहा है सवाल, देखिए ध्यान से। अगर आपके पास कक्षा नौ की एनसीईआरटी बुक है तो क्वेश्चन नंबर आठवां देखो, कह रहा है कि यहाँ फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में रूपांतरित करने वाला एक रैखिक समीकरण दिया गया है और उसके बाद में इसमें आपके से पांच सवाल पूछे गए हैं। पहला सवाल है डिग्री, कह रहा सेल्सियस को यक्स अक्ष और फ़ारेनहाइट को अगर वाई अक्ष माना जाए तो ऊपर दिए गए रैखिक समीकरण का आलेख खींचिए। समझो फिर से, सेल्सियस को यक्स अक्ष मानने को बोल रहा है, फ़ारेनहाइट को वाई अक्ष मानने को बोल रहा है और फिर उसके बाद इसका एक जो समीकरण है आलेख खींचने को कहा गया है। चलिए ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ समीकरण क्या है, ध्यान दीजिए।
अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये समीकरण दिया है F equal nine upon five C plus thirty two, और ये मैंने बना लिया जहाँ पे हमें इसका खींचना है स्ट्रक्चर, मतलब आलेख। अब ध्यान दो बच्चा लोग, हमें यहाँ से पहले निर्देशांक ज्ञात करना होगा, किसका किसका, मतलब एफ और सी का मान ज्ञात करना होगा, क्योंकि इसमें जो खींचना है फ़ारेनहाइट और सेल्सियस के आधार पे खींचना है। तो हमको सबको पता है कि हम एक ऐसे वो बनाएंगे, क्या बोलते हैं इसे, एक सारणी बनाएंगे जिसमें से हम एफ और सी के अलग अलग मान ज्ञात करेंगे। ये लो, ठीक है, दो मान कम से कम आने चाहिए मिनिमम अगर हमें ग्राफ खींचना है तो। तो इसमें अगर हम सी का कुछ ऐसा मान रखें जिससे ये कट जाए, आसानी से हल हो जाए, तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, है ना। तो मान लो कि हमने इसमें पहले लिखा कि c बराबर जीरो लेने पर या जीरो रखने पर, हम इसमें c का मान अट्ठाईस मान सकते हैं, पैंतीस मान सकते हैं, पैंतालीस मान सकते हैं, लेकिन फिर बहुत बड़ा हल हो जाएगा। आसान हो इसलिए हम पहले शून्य मानेंगे। तो बच्चा एफ का मान क्या आ जाएगा, ये सब शून्य हो जाएगा प्लस थर्टी टू, यानी एफ का वैल्यू जो है वो बत्तीस आ जाएगा। आपको पता है अगर सी को हमने जीरो लिया तो एफ का मान बत्तीस आ गया, थर्टी टू आ गया। सबसे आसान तरीका है कि दोबारा आप एफ का मान पाँच मान लो। क्या मान ले, पाँच। अगर हम पाँच मान लेंगे तब क्या होगा पता है आपको? चलो एफ का मान अगर हम, सॉरी सी का मान पाँच रखने पर, चलो चलो फट से करो। तो बच्चा अगर हम सी का मान पाँच रखेंगे यहाँ पर तो F equal nine upon five into C का मान फाइव और प्लस थर्टी टू, इस तरह से हल करोगे तो ये कट जाएगा, तो एफ का मान फोर्टी वन आएगा। यानी अगर इसका मान पाँच रखें तो ये कितना आएगा बच्चा, फोर्टी वन आएगा। आपके दो निर्देशांक मिल गए, एक जीरो कामा बत्तीस और एक मिल गया पाँच कामा फोर्टी वन इकतालीस। बोलो मिल गया कि नहीं? अब पाँच कामा बत्तीस, जीरो कामा बत्तीस और पाँच कामा फोर्टी वन को हमें इस पे आलेख बना देना है बस, है ना। कितना आसान, बड़ा मज़ेदार है ना बच्चा लोग। चलो जीरो कामा बत्तीस, एक्स पे जीरो का मतलब है यहीं पे, इससे ऊपर नहीं जाएगा। थर्टी टू मतलब वाई पे बत्तीस, तो पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह पाँच बीस पाँच पच्चीस पाँच तीस यहाँ पे है, तो बत्तीस जो है पैंतीस और इसके दोनों के बीच में होगा बच्चा, यानी हम कह सकते हैं कि यहाँ पे कहीं जीरो कामा बत्तीस है, ठीक है। पाँच कामा इकतालीस मतलब यक्स पे पाँच वाई पे इकतालीस, तो यक्स पे पाँच चलेंगे यहाँ आ जाएंगे, वाई पे इकतालीस का मतलब ये ऐसे ऊपर जाएगा बच्चा, चालीस यहाँ है तो इकतालीस यहीं कहीं होगा हल्का में, हाँ तो ये यहाँ कहीं बन जाएगा फाइव कामा फोर्टी वन। इतना समझ में आया ना? हमें क्या करना था, आलेख खींचना था, तो हम इसको ऐसे दोनों बिंदु होते हुए मिला देंगे और यहाँ हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, y equal nine upon five C plus thirty two, y नहीं एफ।
ये इसी समीकरण का क्या है, आलेख है, इसी समीकरण का ग्राफ है। बात समझ में आई ना? अगर आप ईमानदारी से समझे हो तो आप पक्का समझ गए होंगे, इसमें कोई डाउट नहीं होगा। ठीक है, आगे बढ़ें। चलिए अब ध्यान देना और समझना, इसे आप जल्दी से लिख लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। देखिए अनंत जी, मिस्टर ध्रुव, प्रियंका, अंकिता, सुधांशु, जो भी बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि बड़ी बड़ी क्लास मिलनी चाहिए ना बच्चा, वो ये जान लो कि भाई वीडियो को खूब शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को जोड़ो। मिस्टर प्रांजल समझ में आ रहा ना, तो फिर ये क्लास बड़ी बड़ी होगी, लेकिन आप उसके लिए ढेर सारे बच्चे जोड़ो, पहले क्लास को शेयर करो यार, कम से कम दो चार हज़ार बच्चे तो जुड़ें। हाँ, अगला देखो, इसी में का सेकेंड पार्ट है। पहला पार्ट था कि सेल्सियस को एक्स अक्ष और फ़ारेनहाइट को वाई अक्ष मान करके हमें आलेख खींचना था, मैंने खींच दिया। दूसरा पार्ट कह रहा है कि यदि तापमान को तीस डिग्री रखा जाए तो फ़ारेनहाइट में क्या मान होगा। तापमान यानी टेम्परेचर को अगर तीस डिग्री रखा जाए तो फ़ारेनहाइट में क्या वैल्यू होगी। चलो मैं यहाँ पे निकाल के कल्ले पे दिखा देता हूँ साइड में दूसरा, ये लो फार्मूला यही होगा आपका नौ बटा पाँच सी प्लस बत्तीस। सी का मान तीस रखने को बोल रहा बच्चा, तो नौ बटा पाँच गुणा तीस और धन बत्तीस, पाँच छंग तीस, नौ छंग चौवन, fifty four plus thirty two जोड़ दो छः और आठ, यानी एफ का मान कितना आया, एट्टी सिक्स फ़ारेनहाइट आया। कितना आया, एट्टी सिक्स फ़ारेनहाइट। यानी जब हम सेल्सियस का मान तीस रखेंगे तो फ़ारेनहाइट कितना आएगा, एट्टी सिक्स आएगा। अगला कह रहा है यदि तापमान 95 फ़ारेनहाइट है, भाई इसमें थर्ड पार्ट है, कह रहा कि तापमान जो है 95 फ़ारेनहाइट है, तो फिर हमें ज्ञात कीजिए, क्या ज्ञात कीजिए, फिर सेल्सियस का मान ज्ञात कीजिए। चलिए मैं उसको भी कर देता हूँ इधर साइड में। और एक बात ध्यान देना, अगर आपने लिखा नहीं इसे ना तो वीडियो को पीछे करके फिर से नोट करिए, और अगर लिख लिए तो ठीक है, इसे रिपीट भी करते रहिए, सिर्फ एक बार देख लेने से कुछ नहीं होगा, अगर रिपीट नहीं करोगे सब भुला जाएगा। तो फार्मूला है आ, यही तो था, नहीं फार्मूला था बच्चा नौ बटा पाँच सी प्लस बत्तीस। एफ का मान पंचानबे दिया है, कितना दिया बाबू, नाइन्टी फाइव दिया है, तो ये नौ बटा पाँच और सी प्लस बत्तीस ऐसे रहने दो। यहाँ से हम निकालेंगे तो आ, ये इधर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है साइड में, ये ninety five minus thirty two हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ninety five minus thirty two. लो कर लो, ninety five minus thirty two. इसके बाद क्या होगा, ध्यान देना भाई, ध्यान देना, ये बराबर नौ बटा पाँच सी। आप देखो यहाँ पे आप ध्यान दो, अगर इसको घटाओगे तो पाँच में से दो गया तीन और नौ में से तीन गया छः, तिरसठ होगा ना। और इधर साइड ये नौ बटा पाँच गुणा में इधर आएगा भाग में हो जाएगा। भाग का मतलब होता है कि जब गुणा करेंगे फिर से तो पलट जाएगा, पलट जाएगा ना बच्चा। तो इधर गुणा में इधर आएगा भाग में हो जाएगा, यानी नौ बटा पाँच भाग में हो जाएगा, फिर ये पाँच बटा नौ बन जाएगा ना, यही तो बनेगा। नौ सते तिरसठ यानी तीन पचे सात पचे पैंतीस डिग्री। हम कह सकते हैं कि जब फ़ारेनहाइट नाइन्टी फाइव है तो वहाँ पे हमारा सेल्सियस में जो आएगा थर्टी टू आएगा, बत्तीस डिग्री सेल्सियस आएगा। ठीक है, इसमें किसी को कोई डाउट? नो डाउट। चलो बच्चा, उसके बाद इसमें एक और पार्ट है, कह रहा है कि यदि डिग्री सेल्सियस को जीरो रख दिया जाए तो फिर हमें बताओ कि फ़ारेनहाइट में मान क्या होगा। चलो उसको भी कर लेते हैं, डिग्री सेल्सियस को जीरो रख के भी देख लेते हैं। तीसरा नंबर पार्ट है इसमें का, इधर साइड ले लो बच्चा तीसरा, चलो जीरो रख लो तो एफ इक्वल हो जाएगा नौ बटा पाँच, सी का मान जीरो रख दो प्लस बत्तीस, ये सब जीरो हो जाएगा तो एफ का मान बत्तीस आएगा। कितना आएगा बच्चा? थर्टी टू आएगा अगर इसको आप जीरो कर दोगे तो। इसके बाद इसमें एक और भी सवाल है, बहुत ही आसान है। कह रहा कि यदि फ़ारेनहाइट को जीरो कर दिया जाए तो क्या होगा भैया, डिग्रिया का मान का होगा। चलो इधर साइड में मैं हल कर देता हूँ। एफ की वैल्यू जो है वो शून्य फुट कर दिया जाए, चलो वो भी मैं देख लेता हूँ। एफ का वैल्यू शून्य रख दिया जाए तो नौ बटा पाँच सी प्लस बत्तीस यानी जीरो माइनस बत्तीस होगा बराबर नौ बटा पाँच सी होगा। फाइनल में वही सब होगा जो अभी तक होता आया है। आप क्या करोगे, इनका मल्टीपल करोगे, मल्टीपल करोगे ना बच्चा लोग, इसमें तो कोई डाउट नहीं है ना। देखो शून्य का जो है शून्य ही रहेगा, हाँ, तो इसे नौ बटा पाँच सी बराबर बत्तीस भी तो लिख सकते हो, लिख सकते हो ना, लेकिन ये माइनस रहेगा कि नहीं रहेगा पहले ये बताओ मुझे। चलो क्लियर करो पहले। इसको हल करने का एक आसान तरीका है कि आप एक काम करो, इसको इधर ले आओ, नौ बटा पाँच सी बराबर बत्तीस, तो इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा। आप यहाँ से सी निकाल सकते हो, तो बत्तीस बटा ये क्या हो जाएगा बच्चा, इधर से गुणा में जाएगा भाग में हो जाएगा माइनस नौ बटा पाँच, जैसे है वैसे लिख लोगे माइनस नौ बटा पाँच। देखो एक्चुअली इसको हम कैसे लिख सकते हैं थोड़ा और एक्सप्लेन कर दें, बार बार मिटाना तो पड़ेगा लेकिन आप ज़्यादा क्लियर हो जाओगे। ये minus nine upon five into C हम इसे लिख सकते हैं बराबर बत्तीस। यहाँ से अगर हम सी निकालेंगे तो नौ बटा पाँच जो इधर गुणा में इधर जाके भाग में हो जाएगा। तो ये एक बात याद रखना, जब भाग में जाता है तो चिन्ह सहित जाता है, ठीक है बच्चा। तो सी बराबर ये बत्तीस, भाग का चिन्ह हटा के गुणा करोगे तो पलट जाएगा, ये ऐसे रहेगा, कट जाएगा। हाँ कट कैसे जाएगा, नहीं कटेगा ये, क्योंकि एक सम है एक विषम है, नहीं कटेगा, कभी नहीं कटेगा। तो बत्तीस गुणा नौ बटा पाँच हो जाएगा बच्चा, गुणा कर लो, गुणा करोगे नौ दूना, कुछ कट what रहा है क्या, मुझे लग रहा है बड़ा अजीब सा लग रहा है यार, कुछ कटे वटेगा तो बताओ। पाँच बटा ये हो जाएगा ना भाई, उल्टा हो जाएगा ना यार, नौ बटा पाँच है तो ये क्या हो जाएगा, पाँच बटे नौ हो जाएगा ना, पलट जाएगा ना यार। तो पाँच दूना दस, पाँच तिहाई पंद्रह, एक सोलह, एक सौ साठ बटा नौ आएगा। फाइनल में भाग करोगे आप, भाग कर लो, नौ एक कम नौ और साठ हो जाएगा नौ सौ तिरसठ आठ, यानी ये जो आएगा माइनस में आएगा, चूँकि ये चीज़ यहाँ माइनस में था इसलिए फाइनल का जो आंसर आएगा एकदम फाइनल वो भी माइनस में आएगा, minus seventeen point eight degree Celsius. ठीक है, तो ये हो गया आपका। और इसमें एक और भी पूछा है चौथा पार्ट में, चौथा पार्ट में एक चीज़ ये भी कह रहा है कि अगर इसमें डिग्री सेल्सियस का मान जीरो रखेंगे तो फ़ारेनहाइट का मान क्या होगा। भाई वो तीसरे में भी पूछा था, चौथे में भी वही पूछ रहा है, तो हम फिर वैसे कर देंगे। अगर आपने इसे इतना देर में नहीं लिखा तो वीडियो को बैक करके फिर से लिखिए। तो चलो बच्चा यहाँ पे क्या करोगे, सी का मान शून्य रख दो, तो फिर से पूछा है फ़ारेनहाइट, ये सब शून्य हो जाएगा, आपको पता है बत्तीस आ जाएगा। कितना आएगा बच्चा, बत्तीस आएगा। ठीक है, ये हो गया। इसमें लास्ट सवाल कह रहा है, लास्ट सवाल का कह रहा है भाई, बुक में देख लो। आ, लास्ट सवाल जो है वो क्या कह रहा है, बड़ा अजीब सा है, खतरनाक टाइप का। क्या कहता है, कह रहा है ऐसा कोई भी तापमान है जो फ़ारेनहाइट और डिग्री सेल्सियस दोनों के लिए संख्यात्मक समान है, यदि हाँ तो उसे ज्ञात कीजिए। यानी ये पूछ रहा है कि कौन से ऐसे टेम्परेचर पर जब डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट दोनों का मान बराबर आ जाए। जैसे देखो जब यहाँ हमने सेल्सियस को जीरो माना तो फ़ारेनहाइट बत्तीस हो गया, यानी इतना बड़ा अंतर आया, दोनों बराबर नहीं हुआ ना। तो कह रहा क्या कोई ऐसा टेम्परेचर दुनिया में उपलब्ध है कि जब दोनों बराबर हो जाए? हाँ बराबर हो जाएगा, ऐसा है, ऐसा है, क्यों पता है? चलिए ठीक है, मान लीजिए कि वो तापमान यक्स है, चलिए लिखिए, माना वो तापमान यक्स है, लिख लिए। तो भैया जब अगर तापमान यक्स हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, हर जगह हम यक्स रख देंगे जहां पर हम डिग्री और फ़ारेनहाइट रखते हैं। लिखिए, माना वह तापमान बराबर यक्स है, तो आ, फिर क्या करेंगे, प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार ये फार्मूला होता है ओरिजिनल वाला, हमने माना है कि यक्स जो है दोनों का पद बराबर है, यक्स पे फ़ारेनहाइट और डिग्री दोनों बराबर है, तो हर जगह यक्स रख दोगे प्लस बत्तीस।
इस तरह से बच्चा आपका क्या होगा, एक नया यहाँ पे जन्म होगा इस सवाल में। आप देखो तो यक्स माइनस बत्तीस हो जाएगा, क्यों हो जाएगा ना, इसमें तो किसी को कोई लफड़ा नहीं होना चाहिए। या फिर आप यक्स की वैल्यू ऐसे भी निकाल लो टेढ़ा मेढ़ा करके। आ, चलो मैं वैसे भी निकाल के दिखा देता हूँ आपको। ये देखो भिन्न के रूप में ये अलग है, इनको हल तो करना ही पड़ेगा। तिरछा गुणा कर दो तो ये नौ यक्स धन पाँच से गुणा कर दो, पाँच दूना दस, पाँच तीन पंद्रह, एक सोलह, नीचे पाँच। फाइनल में गुणा करो तो पाँच यक्स बराबर नौ यक्स धन एक सौ साठ, तो पाँच यक्स माइनस नौ यक्स बराबर एक सौ साठ, तो माइनस का चार यक्स बराबर एक सौ साठ। यक्स बराबर निकालोगे माइनस का चालीस आएगा, कितना आएगा माइनस चालीस। यानी आप ये कह सकते हो कि माइनस चालीस पे फ़ारेनहाइट और डिग्री दोनों बराबर होता है। चाहे तो आप माइनस चालीस रख के देख लो और फिर मुझे बताओ कि होता कि नहीं होता है, ठीक ना, समझ गए। तो यक्स का वैल्यू माइनस चालीस रखोगे तो दोनों बराबर होगा, फ़ारेनहाइट भी बराबर होगा, डिग्री भी बराबर होगा।